गुड मॉर्निंग सेकिंड क्लास टूडे विल बी श्टार्ट रिवीजन वर्क अफ थर्ड उनिट टेस्ट आंसर दा फॉलोइंग कोशन कोशन वन राइट इंपोर्टेंस ओफ वाटर आपको यहां पे इंपोर्टेंस ओफ वाटर लिखने हैं आंशर वाटर इस नेसिसरी फॉर यहां राइफ के लिए बहुत जरूरी है पानी और लीविंग बीन सब रूटर की वाटर की त्री आपको यहां एप्रूटर की जटर अनसर वाटर केंगर इन इंठ पायम हैं में three states में solid, liquid और gas, solid means ice वगेरा जो होती है liquid में जो हम लोग पीते हैं water और gas, gas में जैसे हम कभी देखते हैं आप लोग कि पानी से भाप बनके निकलता है, कभी हम पानी गरम होरा तो वो भाप निकलता है, तो वो कौन सी फॉर्म होती है, water की gas, थर्ड है, define skeleton, आपको यहाँ पर skeleton की definition बतानी है, answer, the bones of our body makes skeleton, जो हमारी body की bones होती है, वो क्या तयार करती है, skeleton 4th question, what is the function of muscles, आपको यहाँ पर muscles के function बतानी है, answer, skeleton and muscles work together to create movement, आपकी body में जो movement होती है, आप हाथ हिला सकते हैं, जो चल सकते हैं, किस की वज़े से होता है, muscles की वज़े से, I hope you all understand, thank you